शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को करीब 25 दिनों बाद जमानत मिल गई है। बॉम्बे हाईकोर्ट ने तीन दिन की सुनवाई के बाद आर्यन खान के अलावा क्रूज ड्रग केस के दो अन्य आरोपियों अरबाज मर्चेंट और मुनमुन धमेचा को भी जमानत देने का फैसला किया है। आज की इस वीडियो में बात आर्यन खान के मुद्दे पर अलग-अलग मीडिया पर हो रही डिबेट की करते हैं। पहले जी न्यूज़ की डिबेट देखते हैं कि वह आर्यन खान के मुद्दे पर क्या जानकारी दे रहे हैं और उनका मकसद क्या है।
इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप यहाँ पर रख रहे हैं और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आर्यन खान के जो काउंसिल हैं उनके द्वारा भी रखे जा रहे हैं। लेकिन बड़ा सवाल यही है कि जब से आर्यन खान की गिरफ्तारी हुई है तब से रोज नए खुलासे, नए नए दावे किए जा रहे हैं, इस पर सियासत नॉन स्टॉप हो रही है। और सबसे बड़ी बात, ये जो एनसीपी वर्सेस एनसीपी का खेल हो रहा है उसे लेकर भी बहुत सारे सवाल हैं, क्योंकि आज आपको हम ये बता दें कि जाति की एंट्री हो गई। सोचिए जरा, ड्रग्स केस है लेकिन इसमें अफसर की जाति की एंट्री हो जाती है और महाराष्ट्र सरकार में मंत्री नवाब मलिक जाति प्रमाण पत्र को लेकर तरह तरह के सवाल उठाते हैं, आरोप लगाते हैं। जवाब में समीर वानखेड़े और उनकी पत्नी द्वारा पलटवार किया जाता है। उनका परिवार सारे आरोपों को सिरे से खारिज कर रहा है। लेकिन हम ये सवाल उठा रहे हैं कि इस तरह से आरोपों की जो झड़ी लगा दी है एनसीपी के मंत्री, एनसीपी और महाराष्ट्र सरकार में मंत्री नवाब मलिक ने, क्या वो ऑफिसर पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं?
इंडिया टीवी पर भी इसको लेकर डिबेट देखने को मिली। देखते हैं वे अपनी वीडियो में नवाब मलिक और समीर वानखेड़े के बीच चल रहे विवाद पर ही बात करते नजर आए।
आज बहुत दिन बाद सुपरस्टार शाहरुख खान के लिए थोड़ी खुशी और थोड़े गम वाली खबर आई। उनके बेटे आर्यन खान को बेल मिल गई, लेकिन जेल से रिहाई आज नहीं हो पाई। आर्यन की आज की रात भी जेल में कटेगी, लेकिन फिर भी एक पिता के तौर पर शाहरुख खान की खुशी दिखाई दी। अदालत का फैसला आने के बाद शाहरुख खान के फैंस बड़ी संख्या में उनके घर के बाहर इकट्ठा हो गए। आमतौर पर शाहरुख खान ऐसे मौकों पर फैंस के सामने आते हैं, लेकिन आज वो नहीं थे। और आप तस्वीर में जिसे आप देख रहे हैं, ये शाहरुख का छोटा बेटा, आर्यन का छोटा भाई अबराम है। इसके बाद कोर्ट के फैसले की खबर लेकर जब लीगल टीम शाहरुख खान के घर पहुंची तो शाहरुख के चेहरे पर बहुत दिन बाद मुस्कुराहट दिखाई दी। ये पूरे परिवार के राहत की खबर थी। हालांकि सब ये जानते हैं कि आर्यन आज रात तो घर नहीं लौटेंगे, लेकिन उन्हें यह पता है कि ये जेल में आर्यन की आखिरी रात होगी।
इसके अलावा अन्य मीडिया चैनल्स पर चल रही डिबेट पर भी नजर मार ही लेते हैं, वह इस मुद्दे पर क्या जानकारी दे रहे हैं।
आज और कल, कल भी आर्यन के बेल पर सुनवाई हुई, आज भी हुई और कल भी होगी। एक ट्विटर पर अलग मामला खोला हुआ है नवाब मलिक ने।
बार बार ट्विटर ट्विटर करने की क्या जरूरत है?
अभी अभी चूंकि शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को जमानत मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी, इसी पर सभी की नजर है।
नशे की जांच ने कहा की आंच।
समीर वानखेड़े वाकई भ्रष्ट हैं?
या उनकी ईमानदारी से कुछ लोगों को कष्ट है? कभी जाति प्रमाण पत्र, कभी चिट्ठी, कभी क्या कभी क्या।
10 ग्राम 11 ग्राम की खबरें इस तरीके से सामने रखी जाती हैं।
पांच ग्राम वाले व्यक्ति को गिरफ्तार नहीं किया जाना चाहिए, इस तरह की राय भी निकलकर सामने आई।
जांच तो इस बात की हो रही है, ड्रग्स, ड्रग्स, नशे की जांच।
लेकिन कोई सच्चाई बोलना नहीं चाहता। लेकिन tonight I want to bell the cat, I want to say it कि इस देश के अंदर कुछ लोगों ने झूठ का प्रोपेगेंडा चलाया है।
अब बात करते हैं दूसरे तरफ की मीडिया की, जो अक्सर सरकार से सवाल भी करता है और जानकारी भी देता है। पहले बात वरिष्ठ पत्रकार Ravish Kumar की करते हैं। रवीश ने अपने वीडियो में आर्यन खान को लेकर बात की और साथ ही बड़ी मात्रा में पकड़ी जा रही ड्रग्स पर भी सवाल उठाए।
बीस हजार करोड़ का करीब तीन हजार किलोग्राम ड्रग्स पकड़ा गया, उसे लेकर कितना कम कवरेज हुआ। छह ग्राम चरस पकड़ा गया, उसे लेकर जो कवरेज हो रहा है, पता चलता है कि बीस हजार करोड़ से ज्यादा शाहरुख खान की कितनी वैल्यू है। इस सवाल से भी दूर रहने जा रहे हैं कि 19 सितंबर को गुजरात के मुंद्रा पोर्ट से जब 3000 किलोग्राम ड्रग्स पकड़ा गया तो उसमें क्या हुआ। अदालत ने जांच एजेंसी से पूछा कि मुंद्रा पोर्ट से आपको किस तरह के डिटेल मिले हैं। डीआरआई यानी डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस ने कहा कि बयान रिकॉर्ड हुए हैं। अदानी ग्रुप इस मामले में कानूनी सलाह ले रहा है। तब कोर्ट ने कहा कि किस तरह की कानूनी सलाह, क्या वे कानून से ऊपर हैं? कोई भी कानून से ऊपर नहीं है। यह देश की सुरक्षा से जुड़ा बेहद गंभीर मसला है। इसका जिक्र इतना बताने भर के लिए था कि 3000 किलोग्राम ड्रग्स पकड़ा गया, उस पर चुप्पी है और 6 ग्राम चरस पर हंगामा।
संदीप चौधरी अपनी वीडियो में अक्सर बीजेपी नेताओं को घेरते नजर आते हैं। इस बार उन्होंने आर्यन खान के मुद्दे पर एनसीबी द्वारा की जा रही जांच पर सवाल उठाए और बीजेपी के नेता को इस पर जवाब देने को कहा।
यहां छह ग्राम चरस पर तेईस दिन से रायता फैला हुआ है, लेकिन इसी देश में, हमारे ही देश में जून में पच्चीस हजार किलो हेरोइन जब्त की गई मुंद्रा पोर्ट पर। पच्चीस हजार किलो, एक किलो की कीमत कुछ साल पहले एक करोड़ होती थी। और फिर सितंबर में तीन हजार किलो हेरोइन कोकेन जब्त हुई। कौन था मास्टरमाइंड? कैसे अफगानिस्तान से ईरान के रास्ते होते हुए ये हमारे देश में पहुंच गई ड्रग्स? एक गिरफ्तारी नहीं हुई है, लेकिन यहां लाइमलाइट खोजी जा रही है। और असल जो दिक्कत है ड्रग्स की देश में, क्या उसे लेकर कोई गंभीर है भी? या बड़े-बड़े चेहरे दिखे, रोज उनको दिखा दो, कोई चर्चा कर दो, ब्रेकिंग न्यूज चला दो और बात खत्म हो जाती है। ये हमारे समाज, हमारे देश से जुड़ा बहुत अहम मुद्दा है।
वरिष्ठ पत्रकार पुण्य प्रसून बाजपेयी ने आर्यन खान के मुद्दे पर अपनी वीडियो में बात की और इस मुद्दे पर कुछ जानकारी भी दी।
लेकिन संकेत साफ है कि इस दौर में एनसीबी की पूरी कार्रवाई को जितना बड़ा दाग लगा है, शायद भारत की जांच एजेंसियों में जो अलग-अलग तरीके से, चाहे वो सीबीआई हो, चाहे वो ईडी हो, चाहे वो आईटी हो या जो भी एजेंसी हो, क्या उसी कतार में एनसीबी भी जाकर खड़ी हो गई या फिर अफसरों ने वहां के जो अपनी जांच प्रक्रिया थी उसमें दागदार कर दिया। एनसीबी के सामने जो सबूत मौजूद थे वह सबूत हाईकोर्ट में आकर कमजोर कैसे हो गए?
यह इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि पहली ही जिरह में दो तीन सवाल खुले तौर पर जो मुकुल रोहतगी ने उठाया वो शायद एनसीबी की उस पूरी धारणा को एक सिरे से खारिज कर देता है जहां पर गिरफ्तारी हुई। और सवाल पहली बार इस जिरह के जरिए यही उठा, क्या जो अपराध नहीं हुआ गिरफ्तारी उसमें हो गई? क्योंकि गिरफ्तारी को लेकर जो पंचनामा तैयार किया गया और उसमें जो जो धाराएं लगाई गई और जो जिरह की जा रही थी, दोनों में दो दिशाओं का अंतर था।
इस वीडियो में हमने आर्यन खान के मुद्दे पर अलग अलग मीडिया का नज़रिया आपके सामने रखा। आपको कौन सा मीडिया पसंद है ये आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए बने रहे पंजाब टुडे के साथ।
If you like our channel, please subscribe and to get notifications about news, please click the bell icon.